Hello everyone, myself Janita Chandrakar. Today I teach you Hindi subject class four. Book name is अभिव्यक्ति हिंदी पाठ्य पुस्तक। आज मैं आप लोग को पढ़ाने जा रही हूँ पाठ एक, झरना का शेष भाग। सेकंड पंक्ति, खुशी बांटता खुशियाँ पाता, हरियाली के गीत गुंजाता, ऊंच नीच का भेद न करता, तपन सभी की मैं हर लेता। झरना जो है सबको खुशी बांटते हुए चलता है और खुद खुश रहते हैं और वो धरती को हरा भरा करते हैं। ऊंच नीच मीन्स छोटे बड़े का कभी भेद नहीं करते। तपन सभी की मैं हर लेता और सबको शीतलता प्रदान करती है। घाटी से मैं कभी गुजरता, मैदानों में कभी विचरता। घाटी से पर्वत पहाड़ों से विचरण करते हुए वे आता है, गुजरते हुए और मैदानों में फैल जाते हैं, घूमते हैं। पत्थर को माटी कर देता, जो पत्थर रहता है उसको मिट्टी मीन्स गीली कर देती है, धरती को धानी कर देता। जो सूखी हुई मिट्टी रहते हैं उनको गीली कर देते हैं और उसमें हरियाली, धानी करना, धानी मीन्स हरियाली फैला देते हैं। गीली होने के बाद घास जैसे जगते हैं वो हरा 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 दिखते हैं, वही है हरियाली फैलाना। नेक्स्ट पंक्ति है, देता मैं सबको हरियाली, भर देता जो होता खाली, औरों के हित जीवन धरता, इसीलिए मैं कभी न मरता। झरना इस पंक्ति के माध्यम से कह रहे हैं कि झरना जो है सब तरफ चारों तरफ हरियाली फैला देती है, मीन सबके जीवन में खुशियाँ ला देती हैं। भर देता जो होता खाली, जहाँ जो जगह खाली रहते हैं वहाँ पे उनका काम भरने का है। तालाबों में, छोटे छोटे झीलों में, खेत खलियानों में जैसे पानी की आवश्यकता रहती है तो वो वहाँ जाके धरती को गीली कर देती है। औरों के हित जीवन धरता, मैं हमेशा दूसरों के हित के लिए कार्य करता हूँ, इसलिए मैं कभी न मरता। इसीलिए झरना जो है हमेशा रहता है, मीन्स वो कभी समाप्त नहीं होता, वो हमेशा दूसरों के हित में कार्य करते हैं। ठीक उसी प्रकार इस पंक्ति में कहा गया है, जैसे झरना जो है लोगों के हित में कार्य करते हैं और उनका नाम हमेशा चलता रहता है, ठीक उसी प्रकार हमें भी लोगों के हित में ही कार्य, मीन्स लोगों के सुख दुख में साथ दे के ही कार्य करना चाहिए, जिससे लोगों का जीवन बन सके, उनका हित हो सके, ऐसे कार्य करना चाहिए ताकि आपका नाम भी झरना के तरह लेते रहें।
नेक्स्ट पंक्ति है, हम भी झरना बन सकते हैं, अपने पथ पर चल सकते हैं, सबको मस्ती दे सकते हैं, हंसा हंसा कर हंस सकते हैं। झरने की तरह इस पंक्ति में कहा गया है कि हम भी झरना जैसे बन सकते हैं और झरने जिस तरह से अपने रास्ते चल के सबको खुशहाली प्रदान करते हैं, ठीक वैसे ही हम भी वैसे ही अपने पथ पर रास्ते।